सड़क जिस तरह से आपको दिख रही है, जितनी चौड़ी और चमचमाती सड़क, माहौल इस तरह से नहीं था।
कितना विभत्स रहा होगा जब ये हमला हुआ, वहाँ से यहाँ तक उड़कर डेढ़ सौ दो सौ मीटर तक हवा में उड़ के बोलेरो का जब ये हिस्सा ऐसे पड़ा है तो जो इंसान उसमें होंगे उनकी क्या हालत हुई होगी आप खुद ही सोच सकते हैं।
हाँ, जब गांव वाले जो है इसी लाल बोलेरो में बैठ कर आ रहे थे, दरभा वाले, तो वो सिविलियन थे, उनका कोई लेना देना नहीं था। लेकिन ये है कि उस विस्फोट के जद में सबसे पहले उन्हीं बेचारों की गाड़ी आई।
इस वक्त हम जिस जगह पर खड़े हैं ये वही Jheeram Ghati है जहां दो हज़ार तेरह में बत्तीस लोगों को नक्सलवादियों ने हमला करके एक बार ब्लास्ट से और उसके बाद गोलियां चलाकर मार डाला था। यही वो जगह है और यहाँ से अगर आप मेरे बाएं तरफ देखेंगे तो उन्हीं शहीदों के नाम पर Jheeram Ghati शहीद स्मारक बनाई गई है। इसके बारे में डिटेल जो बाजू में ये बैनर या क्या कहूँ पत्थर लगा है उस पर लिखी हुई है कि पहली बार तेरह लाख और दूसरी बार बाईस लाख करीब अप्रूव हुआ था ये शहीद स्मारक बनाने के लिए। तो ये करीब तैंतीस लाख में बनी हुई शहीद स्मारक है। पहले आपको अंदर से दिखाते हैं कि तैंतीस लाख में ये जो शहीद स्मारक बनाई गई है इसमें है क्या, किस तरह से बनाई गई है, क्या है। जैसे ही आप अंदर आएंगे आपको लाइन से फ़ोटो लगी हुई दिखेगी। ये फ़ोटो उन सभी लोगों की है जो उस हमले में मारे गए थे। बीच में आपको विद्याचरण शुक्ल जी की तस्वीर दिखेगी जिस पे माला भी चढ़ी हुई है, क्योंकि अभी विधानसभा चुनाव आने वाले हैं तो यहाँ पर नेताओं का आना जाना लगा रहता है। बहुत सीनियर लीडर रहे हैं Chhattisgarh कांग्रेस के। आप उनके पास में ही देखेंगे नंद कुमार पटेल जी की फ़ोटो है, उनके बेटे दिनेश पटेल की भी इसी हमले में मौत हुई थी। शहीद महेंद्र कर्मा, ये भी कांग्रेस के बहुत बड़े नेता थे जिनको बस्तर टाइगर के नाम से भी पूरे बस्तर के इलाके में जाना जाता था। इसमें कुछ फ़ोटो ऐसी भी दिख रही होंगी आपको जिसमें नाम नहीं लिखा है। ये वो लोग हैं जो यहाँ के आसपास के गांव में रहते थे। उस दिन एक गाड़ी से गुजर रहे थे और उस गाड़ी को हमले में उड़ा दिया गया। उस गाड़ी के परखच्चे उड़ गए थे, बोलेरो गाड़ी थी। तो ये जो गांव वाले हैं ये इसमें शामिल थे।
गाड़ी के कुछ हिस्से आज भी यहाँ पे पड़े हुए हैं। वही एक आखिरी सबूत है, वही एक आखिरी गवाह है। बोलता कुछ नहीं है, सरकार की तरह चिल्लाता भी नहीं है, लेकिन वो हर चीज़ जानता है।
तो यही है वो बोलेरो का हिस्सा।
हाँ, यही है। जब गांव वाले जो है इसी लाल बोलेरो में बैठ कर आ रहे थे, दरभा वाले, और ब्लास्ट की जद में आप सोचिए कि कितना भयंकर वो ब्लास्ट होगा कि वहाँ लगभग सौ मीटर से ज़्यादा का है दूरी, वहाँ ब्लास्ट हुआ और उसका एक हिस्सा यहाँ आके फेंका है।
हाँ, हाँ।
उनके जो शव है उनकी भी स्थिति इसी तरह से कुछ क्षत विक्षत हो गई थी। ये आज तक यहाँ पड़ा हुआ है।
उस घटना की गवाही देते हुए।
हाँ, उस घटना की गवाही देते हुए।
यहाँ से पानी भी, हल्की सी धारा है पानी की, वो भी गुजर रही है और अगले कुछ सालों में यह भी ख़त्म हो जाएगा, जैसी हालत अभी है।
हाँ, ये हर बार कोई भी आता है तो मैं उसको दिखाता हूँ, ये दिखाने के लिए कि शायद किसी भी तरीके से सरकार को बार बार ये बात का चोटे कि Jhiram में जो लोग शहीद हुए या मारे गए आपके हिसाब से, उनकी आत्मा के शांति के लिए आपको न्याय अगर देना है तो कम से कम उन कातिलों का पता तो आप लगाएं कि इसके पीछे है कौन।
मुश्किल से। और और इससे
राजनीति तो ना करें कम से कम इस पर।
और साथ ही ये उस बात को भी दर्शाता है ना कि कितना विभत्स रहा होगा जब ये हमला हुआ।
हाँ।
वहाँ से यहाँ तक उड़कर डेढ़ सौ दो सौ मीटर तक हवा में उड़ के बुलेरो का जब ये हिस्सा ऐसे पड़ा है तो जो इंसान उसमें होंगे उनकी क्या हालत हुई होगी आप खुद ही सोच सकते हैं। इतनी अजीब सी मुर्दा शांति है यहाँ पर, जैसी शांति शायद हमें सभी आला अधिकारियों की इस मुद्दे पर दिखती है।
हम्म अधिकारियों की, नेताओं की। हाँ, हालांकि नेताओं की चुप्पी नहीं है, उनमें तो बिल्कुल शोर है आलोचना का और शिकायतों का। लेकिन ये है कि यहाँ ये जो शांति है इसके पीछे एक एक डर है हल्का सा मन में हर किसी के, बाहर वालों के।
जब हम ऊपर से नीचे यहाँ तक उतर कर आ रहे थे, मुझे भी थोड़ा, क्योंकि घना जंगल है और ये घाटी जो कहते हैं, हाँ Jheeram Ghati बहुत घनी है।
हाँ हाँ, Jheeram Ghati.
हमारे साथ विकास तिवारी जी हैं जो लगातार बस्तर को कवर करते हैं। बस्तर टॉकीज नाम से उनका एक यूट्यूब चैनल भी है। क्या हुआ था उस दिन Jheeram Ghati में? आप क्योंकि यहाँ के हैं, आप बेहतर बता पाएंगे।
देखिए, 25 मई 2013 की ये घटना है और यही वो इलाका है और वो जो स्पॉट है जो मैं उंगलियों से दिखा रहा हूँ, किसी को इस बात की भनक नहीं थी। विकास यात्रा थी, परिवर्तन यात्रा थी कांग्रेस की, और कांग्रेस की ये सोच थी कि इस परिवर्तन यात्रा से पूरे Chhattisgarh में एक बड़ा बदलाव आएगा। दो बार की जो सरकार रह चुकी है भाजपा की, उसको हटाकर कांग्रेस वापस सत्ता में शामिल होगी और इसको लेकर एक अच्छा उनका काम चल रहा था। और ये परिवर्तन यात्रा, जैसे Sukma से परिवर्तन यात्रा को करके वो वापस लौट रहे थे और उन्हें कवासी लखमा उनके साथ में थे और दिग्गज नेता थे साथ ही साथ वीसी शुक्ला, महेंद्र कर्मा, बस्तर टाइगर जो है, और नंद कुमार पटेल उनके बेटे, और तमाम सारे दिग्गज नेता थे। लंबा काफिला था। यह जितनी चौड़ी और चमचमाती सड़क, माहौल इस तरह से नहीं था, काफ़ी सकरी सड़क थी और ये था स्थिति कि एक गाड़ी के अलावा दूसरी गाड़ी पार नहीं की जा सकती थी। नक्सलियों को इस बात का इल्म पहले से लग गया था कि महेंद्र कर्मा और उनकी जो टीम है बड़े बड़ी मात्रा में बड़े कांग्रेसियों की, वो यहाँ से आने वाली है और उनका एम्बुश काफ़ी पहले से यहाँ से लगा हुआ था। इसके इसको लेकर मैंने दो तीन रिपोर्ट भी तैयार किया है। हालांकि जिस तरह से आज तक सरकार भी इसके तह तक नहीं पहुँच पाई है कि इसके पीछे किसका हाथ था, कि नक्सलियों ने इतनी बड़ी घटना को अंजाम दिया कैसे, मैं भी आज तक पहुंच नहीं पाया हूं। हर कोई इस पर आरोप लगाता है या अंदेशा ही लगाता है कि हो सकता है ऐसा हुआ होगा, लाल बुझक्कड़ की तरह कि पैर में चक्री बांध के हिरना कूदा हो, तो हर कोई अंदेशा ही लगा रहा है या अंदाज़ा ही लगाता है क्या होता है। लेकिन हुआ ये था कि यहाँ पे सबसे पहले ब्लास्ट हुआ, नक्सलियों की बहुत तगड़ी रेकी थी यहाँ पे, यहाँ से लेकर लगभग 100-200 मीटर तक या 500 मीटर तक उनकी पूरी एम्बुश लगी हुई थी। और जैसे ही पहला ब्लास्ट हुआ बाकी गाड़ियाँ रुक गईं, ताबड़तोड़ फायरिंग होने लगी और फायरिंग होते होते जो भी उसकी जद में आया वो मारा गया। इस दौरान बहुत सारे लोग नीचे भी उतरे और नीचे से उतर कर भागने की कोशिश की, कुछ तीन दो तीन लोगों को नीचे भी मारा गया उतर कर। जब कवासी लखमा सॉरी महेंद्र कर्मा लगातार देख रहे थे कि फायरिंग चल रही है, रुक नहीं रही है, और उन्हें लगा कि हो सकता है उन्हें भी टारगेट किया जा रहा है, तब आखिरी में उन्होंने हाथ खड़े करके बताया कि मैं महेंद्र कर्मा हूँ और सभी को छोड़ दो। तब फिर नक्सली सबसे पहले महेंद्र कर्मा को लेकर गए और उन्हें उनकी हत्या कर दी। नंद कुमार पटेल उनके बेटे को भी ले गए, कवासी लखमा को भी लेके गए, और आज और भी कई लोग हैं, मलकीत सिंह गैदू जो आज प्रदेश महासचिव हैं वो भी थे उस दौरान, उन्होंने भी आ, कई बार आंखों देखी घटना का जिक्र किया। उनके एक ड्राइवर है बिट्टू, जिसके सामने में महेंद्र कर्मा को गोली मारी गई थी, तो उन्होंने भी कई बार इस घटना का जिक्र किया है, हमारे बस टॉकीज़ में ही किया है उन्होंने भी। तब उन्होंने बताया कि किस तरह से एक एक लोगों को गोली मारी गई थी और किस तरह से नंद कुमार पटेल और उनको अलग ले जाकर गोली मारा गया था। इस बात का भी अंदेशा है कि जब दिनेश पटेल जो कि उनके बेटे हैं, क्योंकि हर किसी के जहन में आता है कि नंद कुमार पटेल तो चलो नेता थे, उनको नक्सलियों ने मारा, उनके बेटे को क्यों मारा गया, तो ये भी बताया जाता है कि वो बार बार अपने पिता को छोड़ देने की गुजारिश कर रहे थे, तो इस वजह से जब वो मान नहीं रहे थे तो शायद उन्हें भी गोली मार दी गई। कवासी लखमा को क्यों छोड़ दिया गया, ये सवाल आज भी है। जब भी 2013 को जब कांग्रेस जब भी 25 मई को आके श्रद्धांजलि देती है और श्रद्धांजलि का आयोजन करती है, तो भाजपा उस वीडियो को बार बार वायरल करती है जिसमें चरणदास महंत हाथ उठाते हुए मारने का इशारा कर रहे हैं कवासी लखमा को कि क्यों लेके गया था तू। वो वीडियो आज भी बीजेपी वायरल करती है और ये आरोप लगाती है कि कवासी लखमा की क्या भूमिका थी इस पूरे Jheeram Ghati के हमले में। हालांकि इसको लेकर छबिन कर्मा, जो कि महेंद्र कर्मा के बेटे हैं, आ, उन्होंने भी हमारे बस्तर टॉकीज़ में आरो, आरोप लगाया था कि आ, मुझे संदेह है अजीत जोगी और कवासी लखमा पर, और उनका नार्को टेस्ट होना चाहिए। उनको भी, मतलब उन्हीं की पार्टी के हैं, बीजेपी तो ठीक है पॉलिटिक्स कर रही है, लेकिन उनके जो लड़के हैं जिनको सबसे ज़्यादा अधिकार है न्याय पाने का, वो भी बोलते हैं कि कवासी लखमा पर उन्हें बहुत ज़्यादा संदेह है।
और अ, अभी तक इस केस की जांच चली रही है, कुछ भी स्पष्ट नहीं हुआ।
हाँ, इस पे देखिए एनआईए ने जांच किया, कई नक्सलियों की गिरफ्तारी हुई। उसके बाद में Chhattisgarh सरकार ने कहा था, कांग्रेस सरकार ने, कि अगर हमारी सरकार आएगी तो हम जांच करेंगे। सरकार बनी तो फिर उन्होंने एक एसआईटी भी गठित की। फिर उदय मुदलियार जी के भाई, उन्होंने एक एफआईआर दरभा में किया था, उसको लेके भी शायद एक टीम गठित हुई थी। अलग अलग मामलों में लेके जांच की बात चल रही है। अरुण साव जी से जब मैंने पूछा Jhiram को लेके, तो उन्होंने कहा कि भाई भूपेश बघेल तो बोलते थे कि मेरे जेब में सारे सबूत हैं, अब सरकार आ गई है तो सबूत क्यों नहीं पेश करते।
ये भाजपा का आरोप है।
ये भाजपा का है।
सबसे पहले जो आपने बताया गाड़ी को ब्लास्ट करके उड़ाया गया था, वो गाड़ी में गांव वाले भी बैठे थे,
वो गाड़ी गांव वालों की ही थी, दरभा के अंदर गांव के हैं कुछ लोग, आ, उनकी भी तस्वीरें शायद यहाँ पे लगी हुई हैं। वो लोग थे, वो सिविलियन थे, उनका कोई लेना देना नहीं था। लेकिन ये है कि उस विस्फोट के जद में सबसे पहले उन्हीं बेचारों की गाड़ी आई। गाड़ी के कुछ हिस्से आज भी यहाँ पे पड़े हुए हैं। वही एक आखिरी सबूत है, वही एक आखिरी गवाह है। बोलता कुछ नहीं है, सरकार की तरह चिल्लाता भी नहीं है, लेकिन वो हर चीज़ जानता है। तो ये भी एक दुखद है कि Jhiram का स्मारक कम और भ्रष्टाचार का स्मारक ज़्यादा लगता है।
जितने पैसे खर्च हुए हैं उस हिसाब से।
हाँ।
तो हम यहाँ से आगे Sukma की तरफ बढ़ रहे हैं। हम जब यहाँ रुके हमें ये दिखा, हमने सोचा कि आपको भी उस Jheeram Ghati कांड के बारे में बताया जाए, जिसके बारे में खूब लिखा गया, खूब पढ़ा गया, लेकिन क्यों हुआ, कौन इसमें शामिल थे, ये अब तक स्पष्ट नहीं हो पाया। आप क्या सोचते हैं इस बातचीत पर, आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। कैमरे के पीछे मेरे साथी विजय हैं, मेरा नाम सोनल है। हमारी Chhattisgarh की चुनाव यात्रा जारी है। हम अलग अलग विधानसभा क्षेत्रों में जाकर लोगों से बात करके उनके मुद्दे समझने की कोशिश कर रहे हैं। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।